सो हाई विर्बों स्वागत एक और नाइब वीडियो पे सो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने माले अउज्जा के पाउरफुल इंडियान एंप्लिफायर के बारे में जो कि आप लोगों को मोना एंप्लिफायर में सबसे हेवी वाटिस का अउज्जा के तरफ से एं लेना चाते हैं जिस वह हेवी से वाटिस का टॉप चला सके और ज्यादा से ज्यादा मत्रा माम उस पे हेवी वाटिस का अरण भी चला सकते हैं तो गईश्जार आज की इस वीडियो में कंप्लिट अउज्जा के तरफ से पचीस सो वाटिस का मोना एंप्लिफायर के पर हम लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं अगर गईश्जार आप लोग इस वन्फायर को अपने मार्केट में बाय करते हैं तो कितने रुपय में यहाँ अप लोगों कोई जली मिल जाएगा ए भी आप लोगो कोई इस वीडियो मालूम चलेगा नमस्कार दोस्तों मैं अगर आप लोग मेरी चैनल पर पहले बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और भी किलिक लिएगा ताकि ऐसा ही वीडियो जब इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा ताकि आपके एक लाइक से काफी जदा में मोटिवेट मिलता है अगर गईशार आज किस वीडियो को सुरू करते हैं तो सिंप्ली गईशार यहां पुरहां बात करने वाले अगुजा के हाई वर्टेज पीए पाउरफूल इंडियान एंप्लिफायर के बारे में जिसका मोडल अमराप लोगों को इस पीए पचीशार देखने को मिल जाएगा ज जो कि काफी ज़्यादा बेस्ट क्वालिटी के है और पुटनी काल कर दे देता है गईशार बात करें इस वीडिफायर के फ्रंट पैनल के बारे में तो गईशार इस वीडिफायर का फ्रंट पैनल कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा जो कि इस गिरिल जाली के आप लोगों के इस वीडिफायर में कोई भी हिटिंग प्रोटेक्शन का चांस न बने यानि आप लोग इस वीडिफायर को लॉंग टाइम भी इज कीजेगा तो कोई भी इसके अंदर दीको थने वाला नहीं है साथी गईशार यहाँ पर आप लोगों को एक मास्टर का आप लोग इस वाले इनफायर पे अगर हरन चलाना चाते हो तसे वाले सीघूझ को हरन आइकन के साइब किजेगा तो अहां पे रेड कलर का लाइट ब्राइट होगा ता आप लोग समझेगा कि अभी इस वाले स्गरी के वाला इंडिकेट पर पो घया यानि आप लोग इस इस्वाले सीज का बेसिक सा काम यही है कि आप लोग दोनों में से कोई एक कोई चला सकते हैं गैसेर यहाँ पर आप लोगों को बहुत सारा light indicate देखने को मिल जागा जो कि output level के लिए आप लाइट indicate दिया गया है जितना आप लोग मास्टर वाले वुलियम को ओपिन किजिएगा टोटल यहाँ पर आप लोगों को output level इंडिकेट करेगा कि आप लोग इस वाइन फायर से कितना अपने टॉप में पाउर दे रहे हैं ताकि आप लोगों को इजली मालुम चलता रहेगा साती गैसर यहाँ पर आप लोगों को बह यहाँ पर एलो कलर का लाइट दिया गया है अगर मान के चलिए कि आप लोगों के आम फायर का चंता पचीस सोब आटिस का है आप लोग इस पे टीन अजार चार अजार से वाटिस का लोड़ डाल रहे हैं और यहाँ फैर ओवरलोड प्रोक्टर संदिकार है तो यहाँ पर आप लोगों को एलो कलर का लाइट ब्राइट होगा तो आप लोग समझेगा कि मेरा यह फैर ओबरलोड में चला गया तो इस ओबरलोड मोड को हटाने के लिए आप लोगों को प्रेस टू रिशेट का एक सीच यहाँ पर देखने को मिल जाएगा इस वाले सीच को जैसे ही आप लोगों का इलो कलर का जो लाइट है बुझ जाएगा तो आप लोग समझेगा कि यह फैर इसली रन मोड में हो गया तो पूना आप लोग इसे रन कर सकते हैं कोई भी दीकत होने वाला नहीं है साथी गईशार यहाँ पर आप लोगों को टेंपरेचर के लिए यह लोग समझेगा कि यह फैर काफी जड़ा हीट हो चुक है तो कुछ देर के लिए आप लोग इस वाले फैर को बन करके पूनाई से रन कर सकते हैं जो कि आप लोगों का टेंपरेचर हीटिंग वाला लाइट जो है बुझ जाएगा तो एजली यह फैर रन करना काम चालू कर देगा साथी गईशर यहाँ पर आप लोगों को एक पौन अनफ करने के लिए इस वाले फैर को सिंपल सा आप लोगों को फीचर देखने को मुझ जाता है जो कि इस वाले फैर को कोई भी ऑपरेट कर सकता है चलिए गईशर अब हम बात कर लोते हैं इस वाले फैर के टेकनिकल डिटेल और इसिपिकेशन के बारे में तो गईशर इस वाले फैर का पाउर आप लोगों को पचीस सो वाटेज आरमेस में देखने को मिल जाएगा लेकिन यहापर कमपनी क्लेम करते है कि आप लोग इस व वाटेज का लोड है लेकिन आप लोग इस पे 4,000 और 3500 वाटेज तक का बहुत सरे वाई लोग लोड देकर चलाते हैं कोई दीकत होने वाला नहीं है लेकिन यह पर कमपनी बोलती है कि 3000 वाटेज तक का लोड देंगे तो काफी लाग तेंट के लाइफ बना रहेगा तो मेर आप पर 50 से 15,000 रट और देखने को मिल जागा जो की काफी दूर तक इस वाल नहीं दिया गया तो आप लोग इस पे के वाल टू ओम और फोरॉम पर ही चला सकते हैं बात करें इस वाल नहीं दबेगा तो गई शर एसमिफायर का पॉर्ण सप्लाई आप लोगों को एसी 220 वोल्ट से 240 वोल्ट के 20 में आप लोग दिजिएगा तो की भी दीखात होने वाला नहीं है जो कि अउज्जा का जितना भी एसमिफायर आता है टोटल इतना ही वोल्टेज पर अपरेट होता है जो की काफ पाफी जदा हैवी क्वालिटी और काफी जदा हैवी bene उनफायर हो जाता है जिससे बोल सरे भाए लोग इसवालीन खली के नाम से भी जानते हैं चलिए गया सबसे प्लम बात किरेंगे 2 वारंड के लिए तो टूों पर लोड के लिए आप लोग इस पे फोरोम इंपडेंस वाला टॉप जो की 15 ची कर रहेगा तो एजली आप लोग 1300 वाटेस से लेकर 1500 वाटेस के बीच के आप लोग दो टॉप चला सकते हैं जो की दुनों टॉप को पैलर में कनेक्शन की जेगा तो रेड वायर आप लोगों का कनेक्शन हो यहाँ पर कॉमन पे तो इस तरह से आप लोग इतने हेवी वाटेस का यहाँ पर टूप पे लोड दे कर चला सकते हैं बहुत सरे वायलुकते इस पे 1700, 1800 और 1900 वाटेस का भी एक एक टॉप यानि दो टप कनेक्शन करके चला लेते हैं कोई दीकत नहीं होता है बड़ गैसर इ लोड देना चाते हैं तो फॉरूम पे लोड के लिए आप लोगों के पास फॉरूम इंपिडेस वाला 15 जी का टॉप रहेगा जो कि एक ही टॉप का वाटेसर प्छी पर हम बात करेंगे कि फॉरूम पर भी हम दो टॉप चलाना चाते हैं तो इसली आप लोग फॉरूम पर दो टप चला सकते हैं जो कि फोरॉम पे लोड के लिए आप लोगों के पास एट ओम इंपडेंस वाला टॉप होना चाहिए जो कि बारेंची या फिर आप लोग 15 इंची का टॉप बना सकते हैं जो कि आप लोगों को अगर डीजली कल्कुलेशन करना आता होगा कि कैसे इस पी बिकर को सेरीज में करने पर ओम बढ़ता है तो इसलिए आप लोग इस पर एट ओम इंपडेंस वाला टॉप बारेंची या पंदरेंची का दो टॉप तेरह सो वाटेज या पुंदरह सो वाटेज का एजली कल्कुलेशन करके इस पर आप लोग तीन अजर वाटेज यहां पर 800 वाटेज तका लोट डाल सकते हैं जो कि दो टॉप यहां पर एट ओम सो जाएगा फोरॉम और इसलिए फोरॉम के लोट पर चलेगा कोई भी दीकत होने वाला नहीं है तो इस टैप से आप लोग इस पर दो टॉप फोरॉम पर भी चला सकते हैं लेकिन गईशर यहां प इस टैप के चार्ट आपको आप लोग पैरलर में कनेक्शन किजिएगा तो एट ओम से डारेक्ट वबन जेगा टूओम और इसका वाटेज हो जाएगा मान के चलिए कि 800 वाटेज का और चलो के 32 वाटेज हो जाएगा तो कोई भी दीकत नहीं होने वाला है यहां साथ सो वा आप लोगों को कॉमन पर कनेक्शन हो जाएगा इस टेप से आप लोग इस वालें फार पर कनेक्शन करके चला सकते हैं कोई भी दीकत नहीं होने वाला है अगर आप लोग इस पर रहों कनेक्शन करके चलेएगा तो एजिली आप लोगों का स्पीकर जलने के 100% चांस पर easily base चला सकते हैं, जो कि अगर मान के चलिए कि single base कर देगा तो कोई भी दीकत होने वाला नहीं है तो इसली आप लोग साड़े 600 वाटिस का चार सिंगल बेस चला सकते हैं जो कि 26 वाटेस का है जो कि अउजा के तरफ से HWX 26 मोडल का एक डूल बेस आता है तो इस टेव के डूल बेस भी आप लोग केवल एक ही चला सकते हैं जो कि इजली आप लोगों को फोरूम पे कनेक्शन हो जाएगा कोई दीकत होने वाला नहीं है लेकिन गैशर अगर मान के चलिए का हमारे पास 1200 वाटेस या 1300 वाटेस का एक सिंगल बेस है तो इजली आप लोग इस टेव के वी दो सिंगल बेस चला पाएंगे जो कि आप लोगों को पता है कि एटो में भी डेंस का एक सिंगल बेस होता है तो गईशेर आप लोग इस पर अगर 40W का हरन चलाना चाते हैं तो इसली 70-75 हरन चला पहेंगे जो कि आप लोगों पता है का उज्या का 40W का हरन मार्किट में काफी ज़्यदा डिमांडर है एक और आप लोगों को 50W का उज्या का मोडल हरन देखने को मिल देता है जो कि ये तो और भी काफ़ी ज़दा डिमेंडर होता है बहुत से रवाई लोग हो जाक है पचास वाटिज ये चालिस वाटिज का हरन यूज करते हैं तो अगर आप लोग इस पे 40 वाटिज का आप टोटल यूनिट लगाना चाहते हैं इसली पाउर कल्कुलेट करके 70 से 75 हरन चलाएंगे तो सुपर क्वालिटी मिलेगा कितना भी दूर तक आप लोगी से हरन लागएगा तो सुपर बज़ेगा कोई भी आप लोगों के हरन में साउन क्वालिटी दबने के चांस नहीं रहेगा अगर हमारे पास 50 वाट इसका हरन है तो 55 से 60 हरन इस पे कनेट कर सकते हैं जो कि आप लोगों पता है कि हरन कैसे कनेक्शन होता है नहीं पता है तो यहां पर समझेए कि हरन का जितना भी रेड वायर होता है 100 वोल्ट पे लगता है और जितना भी black वायर होता है total आप लोगों को common पे लगता है यानि minus वायर common पे और plus वायर 100 वोल्ट पहरन का लग जाता है कोई भी दीकत होने वाला नहीं है तो इस टेप से आप लोग इस पहरन का connection कर सकते हैं जो की काफी ज़्यदा बेस्ट वजएगा सुपर क्वालिटी के सांद निकल कर देदेगा चलिए गई शेर अब हम बात कर लेते हैं कि इस एमिनफायर का प्राइज हमारे market में कितना देखने को मिल जागा तो गई शेर इस एमिनफायर का प्राइज आप लोगों के मार्केट में इसली पचास आर से तीरपान अजार की बीच में देखने को मिल जागा तो बहुत सारे भाई लोग इस वाले अमिनफायर का प्राइज सुनकर ही सोख हो गया होगे तो गई शेर इस एमिनफायर का सबसे हेवी वाट इसका मोनो अमिनफायर है तो इसली इसका प्राइज आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा देखने को मिल जागा बहुत सारे भाई लोग इभी कमेंट में बोलेंगे कि इस अमिनफायर के जगा पे हम इतने प्राइज रेंज में दुसरा अमिनफायर ले सकते हैं इसली इतना ही प्राइज रेंज में मिलेगा जो कि काफी ज़्यदा बेश्ट होगा हो सकता है कि आपके मार्केट में इसका प्राइज दूचार अजार कम और ज़्यादा देखने को मिले तो गईशार आप लोगों आप अपना मैनेज किजिएगा लेकिन गईशार आउजा ए कैसा चलता है अगर आप लोग कोई भी मेरे विवर लोग इस वालाइज करते हैं तो कैसा रिस्पोंस देता है आप लोग इस वालाइज पर कितना लोड डालते हैं यह भी अपना रहा नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों आई होब कि वीडियो आप लोगों प आउन सिस्टम से लेटीव कोई भी सवाल इता आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं जिसका रिपलाई अप लोग को अगले वीडियों देखने के मिलेगा यह गई सर आप लोग मुझे इस्टेगराम पर वीडियों करके पूछ सकते हैं जिसका लोगों को स्क्रीन पर भी सो हो जाएगा तो चलिए गई सर मिलते हैं किसी नए टेस्टिंग नए टोपी नए वीडियो के साथ अबता के लिए जय हिंद जय भाड़